दुदितराज के बयान के बाद दरसल और दो दो बयान, एक बयान भी नहीं, दो दो बयान सामने निकल कराएं जिसके बाद लगातार स्थितियां किस तरह से बदल रही है वो आपको बताएंगे सबसे पहले उदित राज ने क्या कहा, उदित राज ने ये बात कही है कि जो असम सरकार का जो फैसला है कि मदर्सों के लिए जो सरकारी फंड है उसका इस्तिमाल नहीं किया जाएगा, इसको लेकर के उन्होंने विरूट सबसे पहले शुरू किया और इसको लेकर के उन्होंन पूजा कराने वाली जैसी चीजों के लिए ठीक है इसके लावा सरकार चलाने के लिए ठीक नहीं है अब इसको लेकर के जवाब भी तो बुरी तरह दिये गए हैं तरफ से चक्रप्राणी महाराज ने कहा कि यह जो चीजे जो अधितराज कह रहे हैं उनको इसके अपने मायन म सामने वो निश्यत तोर पर उसका उनने सिरे से उसको पूरी तरह से स्टेटमेंट को सिरे से खारिज किया है सादू संत बहुत नाराज है और साफ तोर पर इसको लेकर के उनसे माफी मांगने की बात भी कही जा रही है कई संतों ने ये भी कहा कि उधितराज को पता ही नही वो ये भी कि अपने विवादित बयान को लेकर जिस चर्चा में वो आये थे उसमें उन्होंने ये भी का कि असम सरकार ने जो सरकारी फंड मदर से चलाने का निर्णे लिया है उसी तरह यूपी सरकार को कुम्ब मेले के आयोजन पर 42 करोड रुपए खर्च नहीं करने संबित पात्रा ने एक टूइट किया है संबित पात्रा का टूइट सबसे पहले आपको पढ़िए निशित तोर पर मैं भी आपको बता रहा हूं कि उन्होंने क्या कहा है उन्होंने ये कहा है कि मित्रों ये है गांधी परिवार की सच्चाई पहले एफिडेविट देकर सुप्रिम कोर्ट में कहा था कि भगवान फ्रे राम मात्र कालपनिक है उनका कोई अस्तित्तु नहीं और अब प्रियंका वाडरा जी का कहना है कि कुम्ब मेला भी बंद हो जा जाते हैं हिंदू-मुसल्मान में बात करनी हो तो फिर बलरामपूर का एंगल दिखता नहीं है वहाँ पर और इसके अलावा राजिस्थान की हम बात जो आपको बता रहे थे कि पुजारी को जिन्दा जला दिया जाता है लेकिन राहूल गांधी और प्रियंका गांधी उन पर राहूल और प्रियंका नहीं दिखते हैं तो ये बिल्कुल सही बात है कि जिस तरह से कॉंग्रेस जगा देखके इलाका देखके किसके साथ क्या हुआ है इसका फाइदा हमें हो गा या नहीं तब जाकर एक पुरा का पूरा फैसला लेती है वो सामने निकल कर आता है अधितराज के बयान को कंडिम किया जाना चाहिए और इसके साथ साथ कठोर जवाब तो दिया ही जाना चाहिए आप लोग भी निश्यत तोर पर बताईए कि स्टेटमेंट को आप किस तरह से देखते हैं और स्टेटमेंट के खिलाफ निश्यत तोर पर एक संदेश आप भी बहुत बहुत शुक्त वीडियो को दिखने के लिए